इस दुनिया में अच्छे लोग ज़्यादा परेशान हैं या बुरे लोग ज़्यादा परेशान हैं? अच्छे लोग हमेशा ज़्यादा परेशान होते हैं। हाँ, जो लोग समझते हैं कि वो अच्छे हैं वो ही सिर्फ दुखी हैं, है कि नहीं? कृपया इसे ध्यान से देखिए। अब सबसे पहले आप अच्छे कैसे बने? ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है। इन सब की तुलना में मैं अच्छा इंसान हूँ, मैं एक अच्छा इंसान हूँ। ये विचार आपके भीतर आया कहाँ से? मुझे बताइए। आपने खुद की तुलना बहुत सारे लोगों से की और आपने उन्हें बुरा मान लिया और अब आप अच्छा अनुभव कर रहे हैं। जो अपने दिमाग में खुद को अच्छा समझता है उसके लिए दुनिया में कोई भी ठीक नहीं होता। आप अपने आप को जितना ज्यादा अच्छा समझते हैं उतना ही दूसरे लोग आपको सही नहीं लगते। ऐसा है क्या? ऐसा नहीं है क्या? जो लोग समझते हैं कि वो बहुत अच्छे हैं उनके आसपास भी कोई नहीं जाना चाहता, क्योंकि वो इतने अच्छे होते हैं कि जीवन घटित ही नहीं होता। आपकी अच्छाई सिर्फ किसी दूसरी चीज की तुलना में होती है, है कि नहीं?
Yes? And you establishing your, yourself as good and making every… if every… all these people are totally wretched people, then I am a really good man, isn't it?
आप खुद को इस तरह से स्थापित कर रहे हैं कि ये सारे लोग मनहूस हैं और फिर मैं एक अच्छा इंसान हूं। ऐसा है कि नहीं? अच्छे लोगों का कुछ नहीं हो सकता, ना ही इस दुनिया में और ना ही दूसरी दुनिया में। मैं आपको एक चुटकुला सुनाऊं? क्या आपकी पाचन क्रिया अच्छी है?
Huh? <laughs>
मैं उस पाचन की बात नहीं कर रहा था। एक दिन शंकरन पिल्लई अपने पिछले जन्म में एक अच्छे इंसान थे। कुछ समय बीमार रहने के बाद उनकी मृत्यु हो गई। अच्छा इंसान होने के कारण स्वाभाविक रूप से वो स्वर्ग गए। वो स्वर्ग में उतरे। वहाँ स्वर्गदूतों की स्वागत समिति ने उनका बही खाता खोला। एक के बाद एक, हर एक पन्ने पर अच्छे काम, अच्छे काम, अच्छे काम, अच्छे काम, शुरुआत से आखिरी तक सिर्फ अच्छे काम। अब स्वर्गदूत उलझन में पड़ गए। वो शंकरन पिल्लई के पास आए और बोले, मिस्टर पिल्लई, एक छोटी सी समस्या है। पिल्लई ने पूछा, क्या समस्या है?
स्वर्गदूतों ने कहा, यहाँ स्वर्ग में हमारे पास बहुत तरीके के आवास हैं, विभिन्न स्तरों के आवास। एक बुरा काम मतलब सबसे ऊँचा स्वर्ग, समुद्र के सामने वाला। दो बुरे काम, अगले स्तर का आवास। तीन बुरे काम, अगले स्तर का आवास, इस तरह। लेकिन कोई बुरा काम नहीं, इसके लिए हमारे पास कोई जगह नहीं है। हमें सच में पता नहीं कि हम क्या करें। आप पहले ऐसे इंसान हैं जो यहाँ आए हैं। शंकरन पिल्लई ने सोचा, क्या बकवास है। दुनिया में कोई मेरे पास नहीं आना चाहता था क्योंकि मैं इतना अच्छा इंसान था। मैंने पूरा जीवन स्वर्ग जाने की आशा में बिताया और यहाँ भी समस्या। तब स्वर्गदूत आपस में बात करके एक निष्कर्ष पर पहुँचे। उन्होंने कहा, आप चिंता न करें, हमने समाधान निकाल लिया है। आपका शरीर अभी भी वहाँ पर सुरक्षित है। हम आपको जीवित रहने के तीन घंटे और देंगे। बस एक बुरा काम कर दीजिए। हम आपको सबसे ऊँचे स्वर्ग में रखेंगे। कुछ नहीं बिगड़ा है। शंकरन पिल्लई यहाँ पर जीवित हो गए। फिर वो वहाँ पर बैठकर यह सोचते रहे कि बुरा काम कैसे किया जाए। और डेढ़ घंटा बीत गया। देखिए, वो आपके जैसे नहीं है, उन्हें अभ्यास नहीं है। डेढ़ घंटे के बाद उन्हें याद आया कि पड़ोस में एक महिला है जो काफ़ी बूढ़ी है और जो उन्हें निगाहों से ही आमंत्रण के इशारे देती रही है। अच्छा इंसान होने के कारण उन्होंने उसे कभी वैसी नज़रों से नहीं देखा। अब उन्होंने सोचा, अच्छा, अडल्ट्री या व्याभिचार एक गलत काम है। आखिरकार जो भी वो करने जा रहे हैं वो बस इसलिए कि उन्हें स्वर्ग जाना है। इसलिए वो औरत से मिलने निकल पड़े। उसका दरवाजा खटखटाया। उसने दरवाजा खोला। जब उसने दरवाजा खोला तो शंकरन पिल्लई बोले, मुझे तुम चाहिए। क्यों मिस्टर पिल्लई, अभी कल शाम में मुझे पता चला आप मृत्युशैया पर थे, ये क्या है? उन्होंने कहा, इससे फर्क नहीं पड़ता, मुझे तुम चाहिए। वो अंदर चले गए। आप जानते हैं, प्रकृति हावी हो गई, उनके बीच स्वाभाविक चीजें हुई। वो उसके घर में नहीं मरना चाहते थे। समय बीता जा रहा था। उन्होंने कहा, मुझे जाना होगा, और वो दरवाजे के पास आ गए। वो उन्हें दरवाजे तक छोड़ने आई और बोली, मिस्टर पिल्लई, आपको पता है कि आज आपने मेरे लिए कितना अच्छा काम किया है? एक और अच्छा काम क्या किया जाए?
तो अच्छे लोग ना तो यहाँ के रहेंगे ना ही वहाँ के। ये आपकी अच्छाई नहीं है जो आपको मुक्त कराती है। आपकी अच्छाई सिर्फ दूसरों की तुलना में है।
Your goodness being in comparison with somebody else, it's not about goodness, it's a kind of sickness.
आपकी अच्छाई जो कि सिर्फ दूसरों की तुलना में है, यह अच्छाई नहीं है, ये एक प्रकार की बीमारी है। ये इस तरह है कि लोगों को लगता है कि वो खुश हैं, उन्हें पता नहीं कि आनंद क्या होता है। उनकी खुशी बस यही है कि उनके पास वो चीजें हैं जो दूसरों के पास नहीं है, है कि नहीं? अब मान लीजिए आप सभी बहुत भूखे हैं, लेकिन मेरा पेट भरा हुआ है और मैं बहुत खुश हूं कि किसी के पास खाना नहीं है, लेकिन मेरे पास कम से कम कुछ खाने को तो है। यह खुशी है या बीमारी है? हम्म? मानवता इस बीमारी से पीड़ित है जिसे बहुत सारे लोग खुशी मान रहे हैं। ऐसा है कि नहीं?